आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ डिजाइनर कुर्ती के पैटर्न बताऊंगी जिससे कि अगली बार जब भी आप अपने कुर्ती को डिजाइन करना चाहें या अपने टेलर को कपड़ा देना चाहें तो आप इन सारे आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है फिर इस ब्रोकेट के कुर्ती तो हम बनवा लेते हैं पर उसके साथ किस तरह के दुपट्टे हमें पहनने चाहिए आज मैं उसकी बारे में बताऊंगी आपको इस वीडियो में तो देखते रहे है वीडियो को एंड तक चली जो रहते है वो प्लेन रहे और उसमें आप एक स्ट्रिप जो है वो ब्रोकेट के फैब्रिक से ही लगाए जो कुर्ती का फैब्रिक है तो इस तरह का एक आउटफिट आपका क्रियेट हो सकता है ये प्लेन दुपट्टा आप कोई भी फैब्रिक का ले सकते है नेट का ले स तरफ इस तरह का एक लेस भी लगा सकते हैं यह स्कोलो पैर्टर में यह स्कुल प्रॉट एक लियों इसे लगता है तो आप बनारसी दूपट्टा जो कॉंट्रास्ट कलर का होता है वो भी आप ब्रोकेट के कुर्टी के साथ वियर कर सकते हैं अगर आपको पार्टी वियर चाहिए तभी आप इस तरह का एक गेट अप बनाए इसमें बहुत से कलर अवेलेबल होते हैं जो आपकी कु हो जाता है जो कि आप पार्टी में वियर कर सकते हैं इस तरह की जो टिशू के दूपट्टे आते हैं जो थोड़े क्रेप वर्प में होते हैं वो भी इसमें कुछ सेल्फ गोल्डन प्रिंट होता है तो इस तरह का भी एक आउटफिट आप पहन सकते हैं जब आपको पैक्शन है जो आप रख सकते हैं जेसे नेट की जो फैब्रिक होता है उसमें भी बहुत सारे इस तरह के सेल्फ एम्रॉइडर्ड पैटर्न मिलते हैं तो आप उसी को 2,5 मीटर को खरीद के इस तरह का एक दूपट्टा बना सकते हैं जोड़डन दूपट्टा भी बना सकत और बहुत सिंपल लोग भी आता है अगर आप मैचिंग दूपट्टा लेंगे तो आप कैजूल वियर में भी इस तरह की कुर्ती जो है जो ब्रोकेट की हेवी कुर्ती होती है वो आप च्राइ कर सकते हैं रोकेट की फैब्रिक के साथ चंदेरी सिल्क का दूपट्टा होता है वो भी बहुत अच्छा लगता है इस तरह का तो अगर आपको कही चंदेरी सिल्क का फैब्रिक मिल रहा है तो आप उससे भी दूपट्टा बना सकते हैं या फिर कोई चंदेरी साड़ी पड़ी है तो उसका भी आप पल्लू निकाल के दूपट्टा क्रियेट कर सकते हैं तो फ्रेंड्स ये थे कुछ डिजाइनिंग आइडियास अपने फैब्रिक को और अच्छा बनाने के लिए अगर आप इसी तरह के और डिजाइन्स या कुछ डिफरेंट डिजाइन्स देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें और अगर आपने अभी त